हम लोग पढ़ रहे हैं आकृति श्रृंखला पूर्ति। आज हम लोग देखेंगे अभ्यास प्रश्नावली। हम पहला प्रश्न देखेंगे पहले। इसमें देखिए बच्चों क्या कर रहा है, इसमें एक तीर लगा हुआ है और ए ए बना हुआ है और तीर इस प्रकार से ऊपर की तरफ लगा हुआ है। ए यहाँ पे देखिए ये ए बना हुआ है, लेकिन ये तीर यहाँ पे आ गया और दोनों मतलब एकदम ऊपर आ गया और दोनों तरफ जो है इस प्रकार से घुमा हुआ है और ये तीर जो है दोनों तरफ हो गया है, ठीक है। अब की बार क्या करेगा ये, ये ए यहाँ पे है और ये तीर देखिए यहाँ से घूम के यहाँ पर, पर आया है और लेकिन जो है यहाँ पे एक तीर ही हो गया, इस साइड में नहीं लगा हुआ है। तो यहाँ पे भी इसी प्रकार से ये ए बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला है तो इस बार यहाँ पे आएगा, लेकिन देखिए यहाँ पे एक था तो यहाँ पे दो हो गया, फिर यहाँ पे एक है तो यहाँ पे दोनों ओर हो जाएगा, इस प्रकार से दोनों ओर लग जाएगा, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे इस प्रकार से दोनों ओर किस वाले ऑप्शन में मैच कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए इसमें दोनों तरफ लगा हुआ है लेकिन बाएँ साइड में है, यहाँ पे एक ही साइड में लगा हुआ है तो ये भी गलत हो जाएगा। इसमें भी बाएँ साइड में दोनों तीर लगा हुआ है तो ये भी गलत हो जाएगा। इस वाले में देखिए, इस वाले में नीचे लगा हुआ है दोनों साइड में, और हमको यही वाला एकदम से मैच करवाना था तो उत्तर के रूप में हम लोग इसी को लगाएंगे, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर दूसरा। क्वेश्चन नंबर दूसरा यहाँ पे है, यहाँ पे जो है चतुर्भुज बना हुआ है, ठीक है। इस वाले में देखिए एक भुजा ऊपर वाला भुजा जो है कम कर दिया, मतलब एक भुजा कम कर दिया है। फिर इसके बाद में यहाँ से ये वाला भुजा कम कर दिया, यहाँ पे दो हो गया। तो यहाँ पे बच्चों इस प्रकार से, इस प्रकार से एक ही बचेगा, क्योंकि देखिए पहले ये वाला कम किया, फिर इसके बाद ये वाला कम कर, कर दिया है, फिर इसके बाद में ये वाला कम करेगा, क्योंकि इस प्रकार से कम होते हुए आ रहा है, ठीक है। तो इस बार ये वाला कम करेगा तो इस प्रकार से बचेगा जिस प्रकार से पहले में है। तो उत्तर के रूप में हम लोग ऑप्शन नंबर एक लगाएंगे, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे और जानेंगे कौन सा सही होगा। इसमें देखिए पहले वाले में एक रेखा खींचा हुआ है, दूसरे वाले में दो रेखा खींचा हुआ है, तीसरे वाले में तीन रेखा खींचा हुआ है। तो चौथे वाले में बच्चों क्या करेगा, ये चार रेखा इस प्रकार से खींच देगा, ठीक है। तो चार रेखा किस में है, इसमें देखिए इस प्रकार से तीन लाइन है तो ये गलत हो जाएगा। इस वाले में देखिए चार रेखा है तो उत्तर के रूप में हम लोग यही दूसरा लगा देंगे, और ये वाला मैच नहीं कर रहा है, ये भी नहीं, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार देखेंगे और जानेंगे इसमें कौन सा उत्तर है। इसमें देखिए ये तीर बना हुआ ऊपर की साइड में, इसको इस प्रकार से घुमा के इस साइड कर दिया और कालिक भी लगा दिया। तो अगर ये वाला जो है यहाँ पे इस, यहाँ पे देखिए घूम घुमा के यहाँ पे कर दिया, तो इस ये भी इस बार इस प्रकार से घूमेगा, ठीक है। तो इसको घुमा के क्या करेगा, ये तीर इस प्रकार से बना देगा, ठीक है, इस प्रकार से। लेकिन देखिए एक ये वाला था, इसके बाद कालिक लगा दिया, फिर ये सादा है तो फिर इसके बाद ये भी इस प्रकार से कालिक लगेगा, ठीक है। तो ये वाला देखिए एकदम से पहले वाले में मैच कर रहा है, उत्तर के रूप में पहला सही हो जाएगा, ठीक है। बच्चों अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच में देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है ये, यहाँ पे देखिए ये तीर लगा हुआ, गुड़े का निशान बराबर और गोला बना हुआ है। तो बच्चों यहाँ पे क्या कर रहा है, यहाँ पे ये कर रहा है जो इस, ये इस किनारे पे यानी इस कोने पे है और इस कोने पे है, इसको इस वाले में देखिए बीच में कर दिया है, मतलब यहाँ वाला यहाँ पे कर दिया और यहाँ वाला यहाँ पे कर दिया और बीच वाला एक दोनों किनारे किनारे पे कर दिया, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पे देखिए अब ये, ये कोने पे है बराबर का निशान और गुड़े का निशान, अब की बार ये दोनों बीच में कर देगा तो देखिए ये वाला, ये वाला गुड़े का निशान यहाँ पे चला गया और ये वाला बराबर यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो अगली बार क्या करेगा, ये वाला और ये वाला दोनों बीच में करेगा, ठीक है, ये वाला और ये वाला, तो ये वाला इस प्रकार से गोला यहाँ पे बीच में लगेगा और ये तीर, ठीक है, और ये वाला ये जो है बराबर और, और जो है गुड़े का निशान ये जो है कोने कोने पे जाएगा, ठीक है। तो ये वाला यहाँ पे आ जाएगा और ये वाला यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आ जाएगा। हम लोग इसी प्रकार से उत्तर ढूंढेंगे किसमें जिसमें मैच करेगा, उत्तर के रूप में हम लोग उसी को लगाएंगे, ठीक है। तो इस वाले में देखेंगे यही आकृति बराबर, फिर गोला, फिर त्रिभुज, फिर गुड़े का निशान, ठीक है। तो ये वाला एकदम से मैच कर रहा है तो उत्तर के रूप में हम लोग इसी को लगाएंगे, बाकी सभी गलत हो जाएंगे। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः में देखेंगे और जानेंगे कौन सा उत्तर होगा। यहाँ पे देखिए इस प्रकार से एक आकृति बना हुआ है। अब इस वाले में देखिए ये आकृति इसके ऊपर एक बना दिया और एक रेखा खींच दिया है, ठीक है। मतलब यहाँ इसमें कितना जुड़ा है, ये वाला और ये वाला दोनों जुड़ गया है। तो अब इस वाले में देखेंगे ये वाला ये वाला पहले से था, अब एक दो और ये, मतलब इसमें एक जोड़ा था, इसमें एक दो और ये, मतलब इसमें एक, मतलब डेढ़ समझ लीजिए, एक ये आधा ये डेढ़ डेढ़ हो गया, इसमें इसमें ढाई हो गया, एक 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 ये दो हो गया और ये आधा मतलब ढाई हो गया, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, साढ़े तीन जोड़ेगा, मतलब इस प्रकार से बनेगा, मतलब जैसे यहाँ पे एक हो गया, यहाँ पे दो हो गया, यहाँ पे तीन हो गया, यहाँ पे चार हो गया, ठीक है। अब इसके बाद में ये ये वाला यहाँ पे है तो इसको एक हो जाएगा, ये वाला इस प्रकार से दो हो जाएगा, ये वाला इस प्रकार से तीन, और यहाँ पे एक रेखा इस प्रकार से खींच उठेगा, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे इस साइड में चार, इस साइड में तीन और आधा रहेगा, ठीक है। तो जहाँ पे इस प्रकार से बना होगा वही सही होगा। तो हम लोग देखेंगे सात कम से कम होना चाहिए, एक दो तीन चार पाँच, ये तो गलत हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात। देखिए बच्चों इस वाले में सात है, इसमें देखेंगे एक दो तीन चार, ये ये भी गलत हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः, ये भी गलत हो गया। तो सात वाला मैटर इस वाले में मैच कर रहा है, तो उत्तर के रूप में हम लोग इसी को लगा देंगे, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात देखेंगे और जानेंगे इसमें से कौन उत्तर होगा।
और हम लोग उसी के आधार पे लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए इस प्रकार से तीर बना हुआ है, इसका अपोजिट साइड जी ये इस साइड में बाएं साइड में घुमा हुआ है, इस वाले में ये जो है दाएं से पहले में क्या है दाएं से बाएं साइड में घुमा हुआ है और दूसरे में बाएं से दाएं साइड में घुमा हुआ है, और तीसरे में क्या कर रहा है ये दायां भी घुमा हुआ बायां बायां भी घुमा हुआ है। तो इसमें जो है देखिए यहाँ पे जिस प्रकार से तीर इधर साइड में गया है और ये वाला इधर गया है, तो इस वाले में क्या करेगा जो इस साइड में है मतलब ऊपर बाएं साइड में गया है नीचे दाएं साइड में गया है, तो अब की बार जो है नीचे वाला इस साइड में आएगा और ऊपर वाला इस साइड में आएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से जहाँ पे आकृति होगा वही उत्तर होगा। तो इसमें देखिए पहला वाला मैच कर रहा है, उत्तर के रूप में पहला सही हो जाएगा, बाकी कोई मैच नहीं कर रहा है क्योंकि इन सभी में घुमाव नहीं है, तो उत्तर जो है ये सब गलत हो जाएगा, बाकी पहला वाला सही हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ में देखिए यहाँ पे बच्चों क्या कर रहा है, ये एक त्रिभुज बना हुआ है, त्रिभुज को देखिए थोड़ा सा ऊपर कर दिया, यहाँ पे गोला बना दिया है, मतलब एक संख्या बढ़ गया। फिर इसके बाद में त्रिभुज, त्रिभुज नीचे कर दिया है, फिर गोला यहाँ पे कर दिया है और जो है ये वाला तीर यहाँ पे लगा दिया है, ठीक है। तो इसमें देखिए ये पता चल रहा है कि ये इसी साइड में मतलब इतने के नीचे ही सभी बने बन रहे हैं, ठीक है। तो इसमें भी जो बनेगा इसके नीचे ही बनेगा, ऊपर नहीं बनेगा। तो देखिए इसमें ऊपर बना हुआ तो गलत हो गया, इसमें भी ऊपर बना हुआ है तो ऊपर जो बना हुआ है तो ये भी गलत हो जाएगा, इसमें नीचे है और इसमें नीचे है। तो पहले हम लोग देखेंगे ये तीनों किसमें है। तो देखिए ये वाला त्रिभुज, ये वाला, ये वाला इसमें है, ये त्रिभुज, ये गोला, ये त्रिभुज इसमें है। तो देखिए बच्चों इसमें देखिए हर बार अलग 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 शेप बना रहा है, मतलब अलग अलग डिजाइन बना रहा है। तो इसमें देखिए ये गोला है, ये छोटा गोला है, तो ये वाला भी गलत हो जाएगा। ये वाला देखिए अलग बना हुआ है, तो उत्तर के रूप में हम लोग इसी तीसरे को लगा देंगे, ठीक है, क्योंकि हर बार आकृति अलग बन रहा है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ में यहाँ पे देखिए इस प्रकार से ऊपर से नीचे की साइड में दो रेखा खींचा हुआ है और इसके बाद में यहाँ पे इस साइड में बाएं से दाएं साइड में तीन रेखा खींचा हुआ है इस प्रकार से। अब देखिए ये रेखा जो है ये ये वाला रेखा इस प्रकार से खड़ा करके तीन कर दिया है, इसको दो कर दिया है। अब ये वाला तीन है, इसमें से एक कम करके इसमें एक जोड़ रहा है, मतलब यहाँ पे तीन था, इसमें ये तीन कर दी, इसमें दो था तो इसमें तीन है, इसमें चार है, तो बच्चों यहाँ पे पाँच हो जाएगा, इस प्रकार से पाँच हो जाएगा। लेकिन ये वाला रेखा घट रहा था तो यहाँ पे एक है, तो यहाँ पे एक को नहीं होगा, मतलब सब खत्म हो जाएगा। तो इसमें से देखेंगे जिसमें रेखा नहीं होगा वही आंसर हो जाएगा। देखिए इसमें दो है तो ये गलत हो जाएगा, इसमें देखिए इस प्रकार से चार है तो ये भी गलत हो जाएगा, इसमें तीन है तो ये भी गलत हो जाएगा। इसी वाले में देखिए यहाँ पे नहीं है, इस प्रकार से यहाँ पे पाँच रेखाएं हैं, तो उत्तर के रूप में यही चौथा सही हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस में जो है यहाँ पे देखिए एक चतुर्भुज बना हुआ है और विकर्ण बना हुआ है और इस प्रकार से एक बिंदु लगा हुआ है, डॉट लगा हुआ है। इसमें क्या कर रहा है, ये जो है विकर्ण हटा के बीचों बीच से इस प्रकार से कर दिया और यहाँ पे नीचे था तो यहाँ पे ऊपर कर दिया। तो इसी प्रकार से देखिए यहाँ पे बीच में था ना, तो इस बार जो है ये देखिए यहाँ पे कोने कोने से मिला था तो इसमें बीच बीच में हो गया, इसमें बीच में मिला हुआ है तो इस वाले में जो है, इस वाले में इस प्रकार से कोने पे ये वाला जो बीच में बना हुआ है वो इस ये किसी न किसी कोने पे चला जाएगा। तो देखिए ये नाच रहा है, जैसे इसमें था तो यहाँ पे आ गया, अब इस वाले पे यहाँ पे आ गया तो ये इस वाले इस वाले कोने पे लगेगा, ठीक है, इस यहाँ यहाँ पे लगेगा और यहाँ पे लगेगा, यहाँ पे नहीं लगेगा। और यहाँ पे क्या कर रहा है, ये बिंदु यहाँ पे है तो इसके अपोजिट साइड में यहाँ पे लग जाएगा। तो हम लोग देखेंगे इस प्रकार से आकृति कहाँ बना हुआ है। तो देखिए इसमें तो अंदर लगा हुआ है तो ये गलत हो गया, इसमें भी अंदर है तो ये भी गलत हो गया, इसमें भी देखिए अंदर ही लगा हुआ है तो ये भी गलत हो गया। हमने जो चित्र भी बनाया था यहाँ पे देखिए जिस प्रकार से बना हुआ है, बिंदु यहाँ पे लगा हुआ है, उसी प्रकार से चौथे वाले में एकदम से फॉलो कर रहा है। तो उत्तर के रूप में हम लोग इसी चौथे नंबर को लगाएंगे, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में यहाँ पे एक चतुर्भुज बना हुआ है और यहाँ पे एक जो है वृत्त बना हुआ है, गोला बना हुआ है। देखिए क्या कर रहा है, इसको जो है ये वाला यहाँ पे कर दिया है और ये वाला यहाँ पे कर दिया है, मतलब इसका ये वाला नीचे घिसका के यहाँ पे कर दिया है और इसको उठा के यहाँ पे कर दिया। इसमें देखिए इस प्रकार से बना हुआ है। तो इस वाले में क्या करेगा, इस वाले को यहाँ कर देगा और इस वाले को यहाँ कर देगा, ठीक है, यही करेगा वो, ठीक है। इसमें ऊपर नीचे किया था, इसमें जो है दाएं बाएं मतलब बाएं खसका देगा, ठीक है, दोनों। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इसको हम इसी प्रकार से देखेंगे। तो उत्तर में देखिए इस प्रकार से जो है इसमें कहीं पे है नहीं, ठीक है। तो अगर इस प्रकार से है नहीं, ऊपर नीचे कर रहा है तो ये वाला ऊपर कर देगा, ये वाला इस प्रकार से नहीं होगा क्योंकि ऑप्शन में नहीं है, तो इसको यहाँ पे ऊपर कर देगा, इसको यहाँ पे नीचे कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग इस प्रकार से आकृति बनाएंगे। ये गोला ऊपर था यहाँ पे तो गोला नीचे हो जाएगा, ये वाला नीचे है तो यहाँ पे ये ऊपर हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम लोग देखेंगे कहाँ पे है, ऊपर गोला, ऊपर गोला तो है लेकिन ये गलत हो जाएगा क्योंकि ये वाला मैच कर रहा है, ये तिरछा बना हुआ है। ये वाला देखिए ऊपर जो है चतुर्भुज, नीचे गोला, ये वाला मैच कर रहा है, तो उत्तर के रूप में हम लोग इसी को लगाएंगे और ये वाला ऑप्शन गलत है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर सॉरी क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह में क्या कर रहा है, यहाँ पे एक पॉइंट लगा हुआ है, एक चतुर्भुज बना हुआ है, इसके अंदर पॉइंट लगा हुआ है। फिर ये पॉइंट जो है ये यहाँ पे कर दिया इस साइड में, ठीक है। इसके बाद में इसमें थोड़ा सा बाहर कर दिया है, तो इस वाले में क्या करेगा, देखिए यहाँ पे यहाँ था तो इसमें यहाँ पे कर दिया, यहाँ पे मतलब इसका अपोजिट साइड कर दिया। तो इस बार जो है यहाँ पे है इस रेखा पे, तो अगली बार कहाँ होगा, इस रेखा पे हो जाएगा, मतलब इस प्रकार से ये चतुर्भुज बनेगा। और ये वाला पॉइंट यहाँ पे है तो इसमें यहाँ पे आधा काटते हुए यहाँ पे बन जाएगा, जैसे पहले में बना हुआ है। तो क्या होगा, उत्तर के रूप में हम लोग इसी पहले को लगाएंगे, बाकी सभी जो है गलत हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह।
क्वेश्चन नंबर तेरह में बच्चों यहाँ पे क्या कर रहा है ये, क्वेश्चन नंबर तेरह में देखिए त्रिभुज बना हुआ है, बीच में प्लस बना हुआ है, ये त्रिभुज है, ये चतुर्भुज हो गया है, पंचभुज हो गया। तो बच्चों यहाँ पे जो है छः भुजा हो जाएगा, क्योंकि सभी में भुजा भुजा जो है बढ़ता जा रहा है इस प्रकार से, और बीच में प्लस हो जाएगा। तो अब हम लोग देखेंगे उत्तर में जिसमें छः भुजा होगा, तो देखिए इसमें चार भुजा है, इसमें पाँच भुजा है, इसमें छः भुजा है, तो उत्तर यही सही हो जाएगा। इसमें जो है पाँच भुजा तो है लेकिन ये तिरछा हुआ है तो ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है। तो हमको पाँच छः भुजा ढूंढना था, तो इसमें है जिस प्रकार से इसमें बना हुआ है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह में क्या कर रहा है बच्चों, यहाँ पे देखिए इस प्रकार से आकृति बना हुआ है, तो यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे बना हुआ है, तो ये इसमें देखिए क्या कर रहा है, इस प्रकार से इसमें ये बढ़ा दे रहा है, ठीक है। फिर इसमें जो है यहाँ पे बढ़ा दिया, इस वाले में क्या करेगा, यहाँ पे भी बढ़ा देगा इस प्रकार से, ठीक है। तो इसी प्रकार से, इस प्रकार से मान लीजिए आकृति बना हुआ है, यहाँ पे घुमा हुआ है, यहाँ पे घुमा हुआ है, यहाँ पे घुमा हुआ है, तो इस वाले में यहाँ पे घुमा देगा। इस प्रकार से जहाँ पे आकृति होगा वही उत्तर होगा। तो इस वाले में देखिए दोनों बाहर की तरफ निकला हुआ है तो ये गलत हो जाएगा। इसमें सभी चारों बाहर की तरफ है, ये भी गलत हो गया। इसमें देखिए एक अंदर एक बाहर, ये भी गलत हो गया। ये वाला सर्किल जिस प्रकार से हम यहाँ पे बनाए हैं उसी प्रकार से इसमें बना हुआ है, तो उत्तर के रूप में यही चौथा वाला सही हो जाएगा और ये राइट आंसर है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में क्या कर रहा है, इस प्रकार से एक तीर घुमा रहा है, फिर इसमें दो कर दिया, इसमें तीन कर दिया। तो बच्चों इस प्रकार से मान लीजिए यहाँ पे बना हुआ है इस प्रकार से, तो अगला क्या करेगा, इसमें तीन है तो इसमें चार कर देगा, यहाँ पे इस प्रकार से घुमा देगा, ठीक है। ये आपस में इसी प्रकार से चलेंगे। तो देखिए इस पहले वाले में एकदम मैच कर रहा है, चार भी है तो उत्तर यही हो जाएगा। और इस वाले में जिस प्रकार से जिस साइड में ये तीर लगता हुआ घूम रहा है उसी प्रकार से इसमें भी घुमा हुआ है। इसमें तीन है तो ये गलत हो जाएगा, इसमें उल्टे साइड में घुमा हुआ है तो ये भी गलत हो जाएगा, इसमें भी तीन है तो ये भी गलत हो जाएगा। तो उत्तर के रूप में कौन सा सही होगा, पहला वाला, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन नंबर सोलह में जो है हम लोग देखेंगे इसमें कौन सा उत्तर सही होगा। इसमें देखिए बच्चों क्या कर रहा है, इसमें चतुर्भुज इस प्रकार से बना हुआ है। इसकी इस वाले कोने पे, एकदम ऊपर वाले कोने पे बाएँ साइड से इस प्रकार से एक रेखा खींचा हुआ है। इसको इस प्रकार से पूरा सर्किल घुमा के यहाँ पे कर दिया, फिर इसको इस प्रकार से घुमाया, यहाँ पे आ गया ये, फिर इसको घुमाएगा तो यहाँ पे बनेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है ये चतुर्भुज है, तो यहाँ पे अभी बना हुआ है इसमें, तो इस वाले में यहाँ पे इस प्रकार से बन जाएगा। तो इस प्रकार से जहाँ पे आकृति होगा उत्तर वही लगा देंगे। तो देखिए दूसरे वाले में उसी प्रकार से बना हुआ है, तो उत्तर के रूप में हम लोग दूसरा लगाएंगे, बाकी सभी जो है गलत हैं, तो उत्तर के रूप में हम लोग किसको लगाएंगे, दूसरे वाले को, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह में यहाँ पे एक गोला बना हुआ है, ऊपर से एक बिंदु से मतलब एक रेखा खींचा हुआ है और इस साइड में एक रेखा खींचा हुआ है। अब इसको इस प्रकार से घुमा रहा है पूरे ही रेखा को, तो ये, ये वाला रेखा यहाँ पे आ गया, ये वाला रेखा यहाँ पे आ गया, इस प्रकार हो गया। फिर इसको इस प्रकार से घुमा दिया है नब्बे नब्बे अंश, तो इसको देखिए ये वाला रेखा यहाँ पे आ गया और ये वाला रेखा यहाँ पे चला गया, तो ये भी यहाँ पे हो गया। अब इसको जो है फिर से घुमाएगा जब, तो ये वाला रेखा कहाँ पे जाएगा, ये वाला देखिए, ये वाला रेखा घूम रहा है, ठीक है। तो आखिरी वाला एकदम फिक्स रहता है, तो ये वाला आखिरी वाला है, तो ये एक रेखा यहाँ पे हो जाएगा और एक रेखा यहाँ पे हो जाएगा। इस प्रकार से आकृति जहाँ होगा वही उत्तर हो जाएगा। तो देखिए पहले वाले में आकृति एकदम सेम टू सेम मैच कर रहा है, तो उत्तर यही पहला वाला हो जाएगा, बाकी सभी गलत हैं, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर अठारह। क्वेश्चन नंबर अठारह में क्या कर रहा है, यहाँ पे एक जो है वृत्त बना हुआ है, यानी कि गोला बना हुआ है, इसके अंदर जो है दो बिंदु लगे हुए हैं। इस वाले में देखिए तीन बिंदु लगा हुआ है, इसमें चार बिंदु लगा हुआ है। तो यहाँ पे जो बनेगा, यहाँ पे इसके अंदर कितने बिंदु लगेंगे, पाँच बिंदु, ठीक है। इस प्रकार से पाँच बिंदु लगेंगे। तो इसमें से देखेंगे यहाँ पे दो बिंदु है तो ये गलत है, इसमें तीन बिंदु है ये भी गलत है, इसमें चार बिंदु है ये भी गलत है, इस वाले में पाँच बिंदु है। तो उत्तर के रूप में हम लोग इस चौथे नंबर को लगाएंगे, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है, ये पाँच है, ये दस है, ये पंद्रह है, मतलब क्या कर रहा है, ये पाँच पाँच सभी में जोड़ रहा है। फिर इसमें देखिए पाँच में पाँच जोड़ेंगे दस हो जाएगा, फिर पाँच जोड़ेंगे तो पंद्रह हो जाएगा, फिर पाँच जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा बच्चों, बीस हो जाएगा। पंद्रह में पाँच और जोड़ेंगे तो बीस हो जाएगा। तो उत्तर के रूप में ये बीस वाला सही हो जाएगा, बाकी सभी गलत हो जाएंगे क्योंकि सभी में पाँच पाँच जोड़ रहा है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर बीस। क्वेश्चन नंबर बीस में क्या कर रहा है, यहाँ पे देखिए बच्चों क्या कर रहा है, यहाँ पे य, यस बना हुआ है, यल बना हुआ है, टी पी, ठीक है, यस यल टी पी। तो हम लोग क्या करेंगे, एक अक्षर को पकड़ेंगे यस को, ठीक है, यस को पकड़ेंगे और हम लोग सिर्फ यस को देखेंगे कहाँ कहाँ पे जा रहा है ये। तो यस देखिए यहाँ पे अभी है ऊपर में, अब इसके बाद में नीचे आ गया, फिर इस वाले में देखेंगे यहाँ से यहाँ आ गया, मतलब ये इस प्रकार से, इस प्रकार से, इस प्रकार से घूम रहा है यस। तो अगर इस बार यहाँ पे है, इस यहाँ पे है, तो अगली बार यहाँ पे होगा यस, इस प्रकार से यस यहाँ पे होगा, ठीक है। तो अब हम लोग देखेंगे यस इसमें कहाँ पे, इस स्थान पे, इस कोने पे यस है। तो इसमें देखिए इस वाले पे है तो ये गलत हो गया। इसमें देखिए जहाँ पे होना चाहिए इस वाले में वहीं पे है। इस वाले में देखेंगे, इस वाले में देखिए यहाँ पे टी है, इस वाले में देखिए यहाँ पे पी है। तो यस देखिए सिर्फ यही में, इसी में सिर्फ यहाँ पे इस कोने पे है। तो उत्तर के रूप में हम लोग इसी वाले दूसरे वाले को लगा देंगे, क्योंकि यस जहाँ पे है, फिर इसके बाद ये पी हो जाएगा, फिर ये टी हो जाएगा, फिर ये यल हो जाएगा, ठीक है। तो उत्तर यही सही है। हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 में देखिए इस प्रकार से आकृति बना हुआ है और इस प्रकार से घूम रहा है। तो इसमें से आंसर जो है ये जो है पहला वाला हो जाएगा। हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 में देखेंगे और जानेंगे क्या इसमें कह रहा है। इस वाले में देखिए क्या कर रहा है, इसमें देखिए इस प्रकार से आकृति बना हुआ है और यहाँ पे डॉट लगा हुआ है, ये इस प्रकार से यहाँ पे आकृति बना हुआ है। तो देखिए यहाँ पे बाएँ साइड में कोने पे और इसमें दाएँ साइड में नीचे वाले कोने पे इस प्रकार से बना हुआ है। तो इसको देखिए ये ये वाला यहाँ पे कर दिया, ये वाला यहाँ पे कर दिया है। देखिए ये वाला इस कोने पे आ गया और ये वाला इस कोने पे आ गया। तो अब ये यहाँ पे यहाँ पे है, देखिए इस प्रकार से ये घूम रहा है, ठीक है, इस प्रकार से घूमेगा, ठीक है, इस प्रकार से घूमेगा। तो ये यहाँ पे है। तो अगली बार क्या करेगा, इस वाले में, इस वाले में जो है क्या करेगा, देखिए यहाँ पे है तो ये वाला यहाँ पे बन जाएगा, ठीक है, और ये बिंदु यहाँ पे है तो ये वाला यहाँ पे आ जाएगा। तो ये हम लोग देखेंगे कहाँ पे बना हुआ है। देखिए पहले वाले में इस प्रकार से मैच कर रहा है तो हम लोग उत्तर के रूप में पहला वाला ऑप्शन सही कर देंगे, बाकी सभी गलत हैं, ठीक है, क्योंकि बिंदु देखिए सभी उल्टे दिशा में लगे हुए हैं। बच्चों हम लोग देखे रहे हैं क्वेश्चन नंबर तेईस। क्वेश्चन नंबर तेईस में जो है यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है ई टी सी और त्रिभुज और यहाँ पे गोला, ठीक है। तो इसमें देखिए बच्चों इस वाले में क्या कर रहा है, ये वाला ऊपर वाला मतलब ये इतना भाग, ठीक है, इतना भाग आपस में बदल रहा है। तो देखिए यहाँ पे टी था तो टी यहाँ पे आ गया, ये वाला टी यहाँ पे आ गया, ठीक है, और यहाँ वाला यहाँ चला गया। देखिए यहाँ वाला ये यहाँ पे था तो इसमें यहाँ चला गया, ये यहाँ पे था तो ये वाला यहाँ पे आ गया, मतलब इस प्रकार से ये गोला बनाया हुआ है। अब देखेंगे ये इस प्रकार से हो गया। अब इसमें क्या कर रहा है, इसमें ये वाला घुमा रहा है, देखिए इतना भाग ये वाला अब हो गया, पहले इस वाले इसमें वाले में घुमा है, इस वाले में घूमने के बाद यहाँ पे आया है, अब इस वाले में ये वाला घुमाया है। देखिए क्या कर रहा है ये, ये जो है सी था, सी को यहाँ पे कर दिया, मतलब ये ओ यहाँ पे था, ये वाला यहाँ पे कर दिया, ये वाला भाग यहाँ पे कर दिया। इसमें टी वाला भाग यहाँ पे किया था, अब इसमें ओ वाला भाग यहाँ पे किया है, मतलब ये वाला पहले यहाँ पे था, इसको यहाँ पे कर दिया, तो यहाँ पे क्या आ गया ओ, और ओ वाला जो है यहाँ पे आ गया, ओ वाला यहाँ पे आ गया और टी वाला यहाँ पे चला गया, मतलब ये इस प्रकार से घुमा है, ठीक है। देखिए यहाँ पे एकदम से स्पष्ट रूप से दिख रहा है। देखिए यहाँ पे टी है तो टी नीचे आ गया, ओ वाला यहाँ पे आ गया, ठीक है, और यहाँ पे सी था तो सी ऊपर चला गया। इस प्रकार से किया है। तो अब, अब इस बार जो है ये वाला घूमेगा बच्चों, इसमें जो है ये वाला घूमेगा इस प्रकार से। तो इसमें क्या करेगा, देखिए यहाँ से टी यहाँ पे आया था, यहाँ पे आया था, इस वाले में क्या किया है, यहाँ से टी यहाँ पे गया है, यहाँ से, यहाँ से जो है टी, इसमें देखिए कहाँ पे है सी, टी, टी यहाँ से यहाँ पे आ गया है, इसमें जो है वो यहाँ पे था तो ऊपर चला गया था, यहाँ पे आ गया है, तो ये वाला कहाँ जाएगा, यहाँ पे आएगा, यानी कि ओ जो है अब की बार ये वाला बदलेगा, तो ओ यहाँ बीच में है इसमें, तो ये जो है ओ यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद में ओ यहाँ पे आ गया और ये ई जो है यहाँ पे आ जाएगा इस प्रकार से, ओ क्या कहते हैं, टी टी जो है यहाँ पे आ जाएगा, टी टी यहाँ पे आ जाएगा और ई जो है यहाँ पे आ जाएगा। मतलब ये यहाँ पे गया, ये वाला यहाँ पे गया और ये वाला यहाँ पे आया और ये आपस में बदल जाएँगे, ठीक है। यहाँ पे ये त्रिभुज हो जाएगा, ये यहाँ पे सी हो जाएगा, ठीक है। ये नीचे वाला आपस में सिर्फ बदल रहे हैं, ठीक है। तो यही वाला हम लोग देखेंगे, ई और इसके बाद में ओ, तो ई ओ ई, ई के बाद त्रिभुज ये गलत हो गया, ई के बाद सी ये भी गलत हो गया, ई के बाद ओ देखिए इस वाले में है, उत्तर के रूप में यही लगेगा, त्रिभुज और ये और टी सब एक जहाँ पे होना चाहिए वहीं पे है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर चौबीस। क्वेश्चन नंबर चौबीस में क्या कर रहा है, यहाँ पे देखिए इस प्रकार से आकृति बना हुआ है, यहाँ पे एक रेखा खींचा हुआ है। ये वाला देखिए ये आकृति थोड़ा सा इस इस साइड में झुक गया है, लेकिन ये रेखा यहाँ पे आ गया है, तो इसमें भी ऐसे ही बना हुआ है, तो इसमें वैसे सेम टू सेम कर देगा, इस प्रकार से, इस प्रकार से झुका देगा, तो हम लोग वही ढूंढ लेंगे। यहाँ पे इस प्रकार से झुकाएगा और यहाँ पे बना रहेगा। और ये देखिए ये वाला यहाँ पे था इस साइड में रेखा, तो इसमें यहाँ पे हो गया, इसमें यहाँ पे है तो इसमें ये इस साइड में यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। तो यही वाला हम लोग देखेंगे। तो देखिए सभी में एकदम सही मैच कर रहा है, देखिए पहले वाले मैच कर रहा है, बाकी किसी मैच नहीं कर रहा है, तो पहला वाला उत्तर हो जाएगा, बाकी सभी गलत हो जाएँगे, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर पच्चीस। क्वेश्चन नंबर पच्चीस में क्या कर रहा है, यहाँ पे इस प्रकार से रेखा खींचा हुआ है, इसके ऊपर इस प्रकार से तीर लगा हुआ है। अब देखिए ये रेखा जो खींचा हुआ था उसी रेखा में देखिए क्या कर रहा है, ये इस प्रकार से एक, एक रेखा बढ़ा रहा है और ये जो है तीर उल्टा कर दे रहा है, ठीक है। इस तीर को उस साइड में कर दे रहा है, इसमें इस रेखा में एक रेखा इस प्रकार से और खींच दिया इसमें, ठीक है। तो देखिए हम लोग क्या करेंगे, ये वाला आकृति पहले बना लेंगे। अब क्या कर रहा है इसमें देखिए दो हो गया, हो गया, इसमें तीन हो गया, तो इस वाले में चार करेगा, मतलब इस प्रकार से बंद हो जाएगा। तो देखिए इसमें इस प्रकार से तीर था तो इसमें उल्टा कर दिया था, इसमें इस प्रकार से तो इसमें भी इस प्रकार से उल्टा कर देगा, ठीक है। तो हम लोग यही देखेंगे, देखिए पहले वाले मैच कर रहा है, पहला वाला उत्तर हो जाएगा, बाकी सभी गलत हो जाएँगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, क्वेश्चन नंबर छब्बीस में देखेंगे और जानेंगे इसमें उत्तर कौन सा होगा। तो देखिए इस प्रकार से चार भागों में कटा हुआ है, क्रॉस का निशान, यहाँ पे यस है, इस वाले में जो है गोला बना हुआ है, इस वाले में बराबर है, तो इस वाले में इन सबसे अलग कोई चित्र होगा। तो देखिए ये वाला नहीं होगा क्योंकि इसमें है तो ये गलत हो गया। ये वाला देखिए चित्र किसी में नहीं है तो ये वाला सही हो जाएगा, ठीक है। ये वाला चित्र है, ये वाला चित्र है तो ये गलत हो गया, ये वाला चित्र है ये भी गलत हो जाएगा, क्योंकि देखिए इसमें क्या कर रहा है, यस के बाद कोई दूसरा चिन्ह, फिर इसके बाद कोई दूसरा चिन्ह, तो इसके बाद कोई दूसरा चिन्ह होगा, इसमें से कोई चिन्ह मैच नहीं करना चाहिए, तो इस वाले में मैच नहीं कर रहा था, तो उत्तर के रूप में ये दूसरा सही हो जाएगा। अब लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यस, फिर त्रिभुज, फिर यहाँ पे सी, फिर यहाँ पे गोला, यहाँ पे बराबर का निशान, यहाँ पे जो स्टार बना हुआ है।
तो क्या कर रहा है इसमें देखिए, इस वाले में खाने में यस और त्रिभुज आपस में बदल दिया है। बाकी ये वाला देखेंगे, सी और ये जो है ज़ीरो जो है, यानी कि जो ये गोला है अपने स्थान पे है, ये वाला भी अपने स्थान पे है, ठीक है। तो बच्चों क्या कर रहा है इसमें सिर्फ पहला वाला ऊपर वाला चेंज किया है। अब इस वाले में देखेंगे, ये वाला ये वाला जहाँ पे है, ये वाला ये वाला वहीं पे है। अब सी वाला देखिए, ये ये वाला ये वाला चेंज हो गया। बच्चों इसमें क्या किया है, इसमें पहले ऊपर वाला चेंज किया है, फिर इसके बाद में इसमें ये वाला चेंज किया है, बाकी ये दोनों ये दोनों देखिए बराबर है। तो अगली बार क्या करेगा, ये देखिए ये जीरो यहाँ पे कर दिया है, ये सी यहाँ पे कर दिया है, मतलब ये इस प्रकार से आपस में बदल रहा है, पहले ऊपर वाला फिर बीच वाला, अब की बार नीचे वाला बदलेगा। तो बाकी ऊपर वाला सभी उसी प्रकार से रहेंगे। यहाँ पे त्रिभुज है, यहाँ पे यस हो जाएगा, यहाँ पे ओ है, यहाँ पे सी है, ठीक है। यहाँ पे अब की देख देखिए इसमें पहले वाले में ऊपर वाला बदला था, दूसरे वाले में ये बीच वाला बदला है, तीसरे वाले में यहाँ पे ये वाला बदल जाएगा। तो ये इस प्रकार से स्टार हो जाएगा और यहाँ पे बराबर हो जाएगा। तो हम लोग देखेंगे इस प्रकार से कहा है त्रिभुज के बाद यस, त्रिभुज के बाद यस, इसमें देखिए यस के यस बाद इसके बाद त्रिभुज है तो ये गलत हो जाएगा। ये त्रिभुज के बाद यस, इसके बाद में ओ सी, तो ये देखिए सी ओ है तो ये गलत हो गया। इसमें देखेंगे, इसमें देखिए त्रिभुज के बाद यस, तो ये भी गलत हो गया। इसमें त्रिभुज के बाद यस, ओ के बाद सी, स्टार के बाद बराबर, तो इसकी मतलब ये वाला उत्तर सही हो जाएगा, ठीक है। चौथा वाला ये वाला एकदम फॉलो कर रहा है, पहले पहला चेंज किया है, फिर बीच वाला चेंज किया, फिर नीचे वाला चेंज किया है। तो हम लोग इस वाले में नीचे वाला चेंज कर देंगे, ठीक है। अब हम लोग देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस में क्या कर रहा है, देखिए इस प्रकार से यहाँ पे तीर लगा हुआ अंदर की ओर, तो इसके बाद जहाँ पे नहीं लगा हुआ है इसमें वहाँ पे लगा दिया है। अब देखिए इसमें इस प्रकार से लगा हुआ है तो इसमें जहाँ पे नहीं लगा है उसमें इस वाले में इस साइड में लगा देगा, ठीक है, इस प्रकार से। तो यही वाला उत्तर हम लोग देखेंगे। देखिए पहले वाले में मैच कर रहा है तो उत्तर के रूप में हम लोग पहला लगा देंगे। अब हम लोग देखेंगे जो है क्वेश्चन नंबर उनतीस। क्वेश्चन नंबर उनतीस में देखिए पहले वाले में एक डॉट, दूसरे वाले में दो डॉट, तीसरे वाले में तीन डॉट, तो चौथे वाले में इस प्रकार से चतुर्भुज जो बना बना हुआ है ये सभी कोने पे चार डॉट हो जाएंगे, इस प्रकार से चार डॉट हो जाएगा। तो देखिए पहले वाले में चार डॉट है तो ये उत्तर के रूप में यही हो जाएगा, और बाकी इसमें एक है, इसमें तीन है, इसमें पाँच है, तो ये सभी गलत हो जाएंगे क्योंकि पहले में एक है, इसमें दो है, इसमें तीन है, इसमें चार होगा, ठीक है। इस प्रकार से एक एक बढ़ा रहा है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीस। क्वेश्चन नंबर तीस में देखिए यहाँ पे एक पत्ती है, इसमें दो है, इसमें तीन है, तो इस वाले में बच्चों क्या होगा जाएगा चार पत्ती, इस प्रकार से दो तीन, इस प्रकार से चार पत्ती हो जाएगा। तो जिसमें चार पत्ती होगा उत्तर के रूप में हम लोग उसी को लगाएंगे। देखिए इस इस प्रकार से इस प्रकार से सीक्वेंस में आ रहा है। तो देखिए इस वाले में एकदम सही बना हुआ है, इसमें तो पाँच है, यही वाला एकदम से पैटर्न आगे का फॉलो करेगा। बाकी ये सभी इसमें भी पाँच है, इसमें चार है, लेकिन ये सीक्वेंस अलग बना हुआ है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर इकतीस। क्वेश्चन नंबर इकतीस में इसमें देखिए ए बी सी, सी के बाद आता है डी ई एफ, एफ के बाद आता है जी एच, फिर आई, आई के बाद क्या आए, क्या आएगा बच्चों, जे, जे के बाद के, के के बाद यल, जे के यल हो जाएगा। तो देखिए जे के यल पहला वाला सही हो जाएगा, क्योंकि जे के बाद के, के के बाद यल आता है, तो इसमें यही वाला सही है, बाकी सभी गलत हो जाएंगे, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर बत्तीस। क्वेश्चन नंबर बत्तीस में देखिए ए है, ए के बाद एफ है, एफ के बाद जो है के है। देखिए इसके यहाँ से एफ तक, तो देखिए ए के बाद क्या आएगा, बी सी डी ई, ठीक है, एक दो तीन चार। देखिए इसमें चार के बाद ही पांचवा हो जाएगा एफ, मतलब इसमें चार अक्षर के बाद आया हुआ है, ठीक है। इसके बाद में एफ के बाद में आएगा क्या, जी एच आई जे, जे के बाद देखिए के, एक दो तीन चार, मतलब बच्चों क्या कर रहा है, ये चार चार अक्षरों का गैप कर रहा है, ठीक है। तो इसके बाद हम के के बाद क्या करेंगे, के के बाद के, के के बाद आएगा यल, फिर यम, फिर यन, फिर ओ, ये चार अक्षर हो गया। ओ के बाद क्या आएगा बच्चों, पी। तो हम लोग उत्तर ये क्या लगाएंगे, पी, क्योंकि इसमें भी चार अक्षर लिखेंगे, इसके बाद जो आएगा उत्तर के रूप में हम लोग वही लगाएंगे। तो देखिए इसमें जी है, इसमें बी है, इसमें यल है, तो उत्तर वाला कौन सा हो जाएगा, पी वाला, ठीक है। तो उत्तर हो जाएगा पी। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर तैंतीस। क्वेश्चन नंबर तैंतीस में क्या कर रहा है, यहाँ पे ए है, फिर ई है, फिर आई है। तो ए के बाद जो है देखते देखेंगे, ए के बाद आता है बी, फिर सी, फिर डी, डी के बाद आता है ई, ठीक है। एक दो तीन, यानी कि तीन अक्षर का गैप है इसमें। इसके बाद ई के बाद आता है एफ, जी, जी के बाद एच, एच के बाद आता है आई, यानी कि देखिए इसमें भी तीन गैप है, इसमें भी तीन गैप है, तो इसमें भी तीन गैप करेंगे। आई के बाद क्या आता है, जे, फिर के, फिर यल, ये तीन हो गया। यल के बाद जो आएगा यम, तो यम उत्तर हो जाएगा। तो यल, यल के बाद यम उत्तर होना चाहिए। बच्चों इसमें नहीं है, तो इसमें एक बार फिर से मैच करवाएंगे। इसमें जो है बी सी डी के बाद ई हो गया, ये सही है। इसके बाद ई के बाद एफ जी एच आई, इसमें भी सही है। आई के बाद जे के एल यम। बच्चों इसमें उत्तर तो यम ही होना चाहिए, इसमें जो है है नहीं, तो यहाँ पे हम लोग लिख दे रहे हैं, यहाँ पे किसी में चलिए हम जे को यम बना दे रहे हैं, उत्तर के रूप में ये वाला सही हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि देखिए सभी में तीन तीन का गैप कर रहा है, तो इसमें भी तीन का ही गैप करेगा, क्योंकि सीक्वेंस बदलेगा नहीं, ठीक है, सीक्वेंस बदलेगा नहीं। तो इस प्रकार से ये वाला हो जाएगा। जिस प्रकार से ऊपर चार चार था, इसमें तीन है तो तीन ही हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर अब हम लोग देखेंगे अगला क्वेश्चन नंबर चौंतीस। क्वेश्चन नंबर चौंतीस में क्या कर रहा है, यहाँ पे ई है, फिर जे है, फिर ओ है। इसमें भी देखेंगे कितना कितना गैप है। ई के बाद आता है एफ जी एच आई, एक दो तीन चार, आई के बाद जे आता है, यानी कि चार अक्षर गैप है। इसके बाद में इसके में जे, जे के बाद जे के बाद के एल एम एन, एक दो तीन चार, चार एन के बाद ओ आता है। तो बच्चों देखिए इसमें भी चार चार का गैप कर रहा है, तो इसमें भी चार का गैप होगा। ओ के बाद क्या आएगा, पी क्यू आर एस, ये हो गया चार, एक दो तीन चार, चार अक्षर हो गया। यस के बाद क्या आएगा, टी, यस के बाद क्या आएगा, टी। तो हम लोग टी उत्तर के रूप में लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पे इस वाले में टी है, तो उत्तर हम लोग का यही हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से ऊपर वाला था जो गलत था ऑप्शन, तो हम लोग उसको उसी के माध्यम से उत्तर दे देंगे, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर पैंतीस। क्वेश्चन नंबर पैंतीस में देखिए इस प्रकार से बना हुआ है। तो ये कालिक देखिए घूम रहा है, पहले इस कोने पे था, इस वाले में इस कोने पे चला आया है, इस वाले में इस कोने पे आ गया, तो इस वाले में इस कोने पे जाएगा। इस प्रकार से, इस प्रकार से बना हुआ है और इसको इस प्रकार से चार भागों में बटा हुआ है। यहाँ पे इस कोने पे है तो यहाँ इसमें इस कोने पे हो जाएगा, ठीक है। तो इस हम लोग देखेंगे कौन सा होगा, तो इसमें देखिए तीसरा वाला उत्तर मैच कर रहा है, तो उत्तर वही हो जाएगा, बाकी सभी तीनों गलत हो जाएंगे, ठीक है।